Hello everyone, welcome to your channel JKAS Education Info. इस वीडियो में हम क्लास 11th के एनवायरमेंटल साइंस का new model test paper discuss करेंगे। ये मॉडल टेस्ट पेपर jkbose ने कल ही 28 फेब को ही अपनी साइट पर अपलोड किया और कल ही मुझे jkbose के जो डायरेक्टर हैं उनकी तरफ से उस ईमेल का भी रिप्लाई आया जो मैंने उन्हें लास्ट टाइम किया था, जो मैंने आपके साथ शेयर भी किया था। और कल ही 28 फेब को ही मैंने न्यू मॉडल पेपर की गुड न्यूज़ आपके साथ कम्युनिटी टैब में एक पोस्ट के ज़रिए शेयर भी की थी। आपने शायद वो पोस्ट नहीं देखा, अगर आपने देखा होता तो आपने लाइक और comment भी किया होता, लेकिन आपने शायद वो पोस्ट नहीं देखा इसलिए आपने लाइक और comment भी नहीं किया। और अगर किसी ने देखा भी होगा तो इसने इग्नोर कर दिया होगा। लास्ट टाइम जो मैंने आपके साथ एनवायरमेंटल साइंस का मॉडल टेस्ट पेपर डिस्कस किया था वो मैंने जानबूझकर डिस्कस किया था। मैं जानना चाहता था कि आप में से कितने मेरे वीडियोस में इंटरेस्टेड हैं, कितने सिलेबस के साथ लिंक हैं और कितने स्टूडेंट्स का रेस्पॉन्स मुझे मिलता है। और उस वक्त मुझे सिर्फ दो स्टूडेंट्स की तरफ से रेस्पॉन्स मिला। एक ने पहले ही दिन मुझे रेस्पॉन्स दिया और दूसरे स्टूडेंट ने नेक्स्ट डे मुझे रेस्पॉन्स दिया। जिसने पहले दिन मुझे कहा कि paper out of the syllabus है, उसने मुझे क्वेश्चन प्रोवाइड नहीं किए, लेकिन जो दूसरी स्टूडेंट है जिसने नेक्स्ट डे मुझे comment करके बताया उसने मुझे क्वेश्चंस भी प्रोवाइड किए थे। उसके बाद मैंने क्लास ट्वेल्थ के पेपर में एनवायरमेंटल साइंस के पेपर को दोबारा डिस्कस किया और मैंने उसमें आपके साथ क्वेश्चंस को डिटेल में डिस्कस किया कि क्लास ट्वेल्थ के किस चैप्टर से कौन सा क्वेश्चन आया था। उन दो स्टूडेंट्स को भी मैं यहाँ पे मेंशन करता, लेकिन हो सकता है उन्हें इससे कोई इशू हो, इसलिए मैं उनका नाम यहाँ पर मेंशन नहीं करूँगा। क्लास ट्वेल्थ का जो इकोनॉमिक्स का पेपर था उसमें भी मैंने जानबूझकर एक क्वेश्चन में गलत आंसर दिया था, उसमें भी मुझे सिर्फ दो स्टूडेंट्स की तरफ से रेस्पॉन्स मिला और किसी भी स्टूडेंट की तरफ से मुझे रेस्पॉन्स नहीं मिला। और इसी से मालूम होता है कि आप अपने एग्जामिनेशन के साथ और अपनी स्टडीज़ के साथ कितने सीरियस हो। क्लास ट्वेल्थ के EVS के वीडियो के साथ जो हमने क्लास 11th का पेपर भी डिस्कस किया था, उसमें एक स्टूडेंट ने रिप्लाई किया था, comment किया था कि मैं आपके वीडियोस की वजह से कंफ्यूज हो रहा हूँ। मैंने उससे एक नहीं दो comment में पूछा था कि आपके कंफ्यूज होने की वजह क्या है, लेकिन उसने मुझे comment करके वापस नहीं बताया। और मुझे ये बात समझ नहीं आ रही आप कंफ्यूज होते क्यों हो। मैं आपके साथ प्रीवियस ईयर पेपर की डिटेल्स भी शेयर करता हूँ, प्रीवियस ईयर पेपर जो आया था उसका पैटर्न भी आपके साथ शेयर करता हूँ और न्यू पेपर पैटर्न है इस मॉडल पेपर के अकॉर्डिंग, मॉडल टेस्ट पेपर्स के अकॉर्डिंग, इनकी डिटेल्स भी आपके साथ शेयर करता हूँ। आप फिर भी कंफ्यूज हो रहे हो, ये बात मुझे समझ में नहीं आ रही। अगर आपको पेपर पैटर्न में कोई कंफ्यूजन है इसके लिए आप सिलेबस भी चेक कर सकते हो। सिलेबस में सारे सब्जेक्ट्स के तो नहीं है, लेकिन मैक्सिमम सब्जेक्ट्स के पेपर पैटर्न भी दिए गए हैं और इनसे आप अपने कन्फ्यूजन्स को, अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हो। और मैं आपके साथ हर एक वीडियो में ये बात शेयर करता हूँ कि जो ये पेपर्स है ये ना मैं बनाता हूँ या ना कोई और बनाता है। ये पेपर्स jkbose अपनी ऑफिशियल साइट पर अपलोड करता है और उसके बाद में या कोई और वहाँ से डाउनलोड करके आपके साथ शेयर करते हैं।
यूट्यूब पर आपको jkbose के रिलेटेड जम्मू एंड कश्मीर की हंड्रेड्स ऑफ चैनल्स मिलेंगी जो आपके साथ study material share करते हैं, मॉडल पर test papers share करते हैं और प्रीवियस ईयर पेपर्स भी शेयर करते हैं। उनमें से बहुत सारे चैनल्स ऐसी हैं जो आपको अपनी बातों में घुमा लेते हैं। कुछ चैनल्स ऐसी भी हैं जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के नाम पर आपके साथ प्रीवियस ईयर के पेपर्स शेयर करती हैं और कुछ चैनल्स ऐसी भी हैं जो आपके साथ सिर्फ मॉडल test papers को शेयर करती हैं। इस चैनल पर JKAS Education Info पर आपको कोई भी वीडियो ऐसा नहीं मिलेगा जिसमें आपको अब बातों में घुमाया गया हो या इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के नाम पर प्रीवियस ईयर के पेपर्स को शेयर किया गया हो। आप में से बहुत सारों ने मुझसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मांगे भी थे, लेकिन मैंने आपसे डायरेक्टली कहा कि मेरे पास इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस नहीं है, क्योंकि मैं आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के नाम पर प्रीवियस ईयर पेपर्स आपके साथ शेयर नहीं करना चाहता, आपको मैं कोई धोखा नहीं देना चाहता। आपने मुझ पर भरोसा किया, ट्रस्ट किया, JKAS Education Info को Subscribe किया, इवन जबकि इस पर कुछ ही वीडियोस अवेलेबल हैं, कुछ ही सब्सक्राइबर्स हैं, तो मैं भी आपको क्यों धोखा दूं, मैं भी आपको आपके साथ गलत इन्फॉर्मेशन क्यों शेयर करूं। JKAS Education Info पर जो भी वीडियो मैंने आपके साथ शेयर किया, जो भी मॉडल टेस्ट पेपर मैंने आपके साथ शेयर किया, उसमें मैंने आपको प्रीवियस ईयर पेपर्स की डिटेल्स भी दी, न्यू मॉडल टेस्ट पेपर्स की डिटेल्स भी दी, इनको कंपेयर करके इनमें क्या डिफरेंसेस हैं, क्या चेंजेस हैं, वो भी मैंने आपके साथ शेयर की। हर एक वीडियो में मैंने आपके साथ टू द पॉइंट बात शेयर की, आपको टू द पॉइंट इंफॉर्मेशन दी। किसी भी वीडियो में मैंने आपके साथ उधर इधर की बातें नहीं की। इसकी एक वजह यह भी है कि मैं आपका टाइम ज़ाया नहीं करना चाहता और मुझे ज़्यादा बातें करनी भी नहीं आती। आप में से कुछ students और जो students नहीं है वो भी कुछ हैं जो मुझे जानते हैं, और जो मुझे जानते हैं उनको मालूम है मैं ज़्यादा बातें नहीं करता, मैं बात तभी करता हूँ जब ज़रूरी होता है। इसलिए मैं वीडियोस में आपके साथ टू द पॉइंट ही बात करता हूँ, क्योंकि मैं जानता हूँ ज़्यादा बातें करना सही नहीं होता और बेहतर है हम उतनी ही इन्फॉर्मेशन शेयर करें जितना ज़रूरी है। इसलिए मैं आपके साथ टू द पॉइंट ही बात करता हूँ। लास्ट टाइम मैंने आपसे कहा था कि जो jkbose के डायरेक्टर हैं मैंने उनको ईमेल कर दिया है। आप में से बहुत सारों ने यकीन नहीं किया होगा, उसका मैंने आपके साथ स्क्रीनशॉट भी शेयर किया था। ये मेरा दूसरा ईमेल अकाउंट है, इससे मैंने jkbose के डायरेक्टर को एक नहीं दो दो ईमेल किए थे और इसका रिप्लाई मुझे कल ही मिला था, जो कि मैंने आपके साथ कल भी शेयर किया और वीडियो के स्टार्टिंग में भी शेयर किया। और ये वो रिप्लाई है जो jkbose के डायरेक्टर ने कल ही मुझे भेजा था। और जिनको यकीन नहीं था वो ईमेल खुद भी पढ़ सकते हैं और खुद की तसल्ली कर सकते हैं। इस वीडियो में जितनी बातें मैंने आपके साथ शेयर की, शायद ही मैंने अपनी लाइफ में इतनी बातें की हों। अब बातें बहुत हो गई, अब हम एनवायरमेंटल साइंस पेपर के न्यू मॉडल पेपर को डिस्कस करेंगे। न्यू मॉडल पेपर डिस्कस करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो हमने last time model test paper discuss किया था, ये न्यू मॉडल पेपर भी उसी पैटर्न पर बनाया गया है। इस मॉडल पेपर में भी उसी पैटर्न को फॉलो किया गया है, इसलिए आपको यहाँ पर कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। ये बात तो आपको पता है कि जो आपका एनवायरमेंटल साइंस है इसमें 10 यूनिट्स हैं और इन 10 यूनिट्स के साथ साथ मार्क्स हैं। और इस मॉडल टेस्ट पेपर में किसी यूनिट से 7 मार्क्स से ज़्यादा के क्वेश्चंस भी हो सकते हैं।
अब हम इस पेपर को डिस्कस करेंगे और ये भी देखेंगे कि कहीं किसी यूनिट में से सात मार्क्स से ज़्यादा के क्वेश्चंस तो नहीं पूछे गए हैं। अगर ऐसा हुआ तो इस पर हम एंड में बात करेंगे। अब हम पहले सेक्शन ए के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। प्रीवियस ईयर का जो एनवायरनमेंटल साइंस का पेपर था उसके सेक्शन ए में एक मार्क्स के आठ क्वेश्चंस पूछे गए थे। इस मॉडल टेस्ट पेपर के अकॉर्डिंग इस बार जो पेपर होगा उसमें भी एक मार्क्स के आठ क्वेश्चंस ही होंगे। अब देखते हैं इस मॉडल टेस्ट पेपर में कौन से नए क्वेश्चंस दिए गए हैं। Question number one, gasoil is a mixture of dash and dash. इसका आंसर आएगा gasoline and ethanol. Question number two, dash is the most abundant fossil fuel in the world. इसका आंसर आएगा coal. Question number three, the word environment is derived from which French word. यह क्वेश्चन प्रीवियस ईयर भी पूछा गया था, उसमें क्वेश्चन आया था the word environment is derived from dash language. इस बार पूछा गया है कि एनवायरनमेंट वर्ड फ्रेंच के किस वर्ड से डिराइव किया गया है। इसका आंसर आएगा environner. Question number four, Narmada Bachao Andolan is associated with which project. इसका आंसर आएगा Sardar Sarovar project. Question number five, the botanical name of medicinal plant Zakhme Hayat is. ज़ख्म हयात का मेडिसिनल नाम है Bergenia ciliata. Question number six, name two organochloride pesticides. दो क्लोरोपेस्टिसाइड्स हैं, एक है D D T dichloro diphenyl trichloro ethane, दूसरा है aldrin. Question number seven, the pioneer of white revolution in India is. India में वाइट रेवोल्यूशन के पायोनियर हैं doctor Verghese Kurien. Now section A का last question, the thickness of inner core is dash kilometre. यहाँ पर अर्थ के इनर कोर का थिकनेस पूछा गया है। अर्थ के इनर कोर का थिकनेस होता है 1250 किलोमीटर और यह सॉलिड फॉर्म में होता है, और जो आउटर कोर होता है वह लिक्विड फॉर्म में होता है और उसकी थिकनेस होती है 2200 किलोमीटर। प्रीवियस ईयर जो पेपर आया था उसमें क्वेश्चन पूछा गया था the pioneer of green revolution in India is, और उसका आंसर था डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन। इस बार क्वेश्चन पूछा गया है the pioneer of white revolution in India. Section A complete हो गया। अब आते हैं सेक्शन बी पर। सेक्शन बी में दो मार्क्स के दस क्वेश्चन होंगे और इनके दस मार्क्स होंगे। जो प्रीवियस ईयर का पेपर था उसमें भी दो मार्क्स के दस क्वेश्चन ही थे और इनके दस मार्क्स थे। प्रीवियस ईयर का जो पेपर था उसके सेक्शन बी में एक क्वेश्चन में और पार्ट भी दिया गया था। इस बार इस मॉडल टेस्ट पेपर के अकॉर्डिंग आपका जो पेपर आएगा उसमें किसी भी क्वेश्चन में और पार्ट नहीं होगा। अब देखते हैं इस न्यू मॉडल टेस्ट पेपर में कौन से क्वेश्चंस दिए गए हैं। Question number nine, graphically represent oxygen cycle. Question number ten, write a brief note on logistic growth curve. Question number eleven, what is the main aim of studying environmental science? Question number twelve, what is the difference between a food chain and a food web? Question number twelve, what is adaptation? Question number fourteen, what is geothermal energy?
Now question number 15, how is tuberculosis transmitted? Name its causative organisms. ये क्वेश्चन लास्ट ईयर के पेपर में पूछा गया था। Question number 16, write a short note on occupational diseases. ये क्वेश्चन भी लास्ट ईयर पूछा गया था। Question number 17, what is integrated pest control? ये क्वेश्चन भी लास्ट ईयर पूछा गया था। Question number 18, what is the predation? अब है सेक्शन सी, जो प्रीवियस ईयर का पेपर था उसके सेक्शन सी में 3 मार्क्स के 9 क्वेश्चन पूछे गए थे। इस बार जो इस मॉडल टेस्ट पेपर के अकॉर्डिंग ईवीएस का पेपर होगा उसके सेक्शन सी में भी 3 मार्क्स के 9 क्वेश्चन होंगे और इनका आंसर 40 वर्ड्स में लिखना होगा। और जो प्रीवियस ईयर का पेपर था उसमें एक क्वेश्चन में और पार्ट भी था, लेकिन इस मॉडल टेस्ट पेपर के अकॉर्डिंग इस बार जो पेपर होगा उसके सेक्शन सी में किसी भी क्वेश्चन में और पार्ट नहीं होगा। इस मॉडल पेपर में जो क्वेश्चन सेक्शन सी में दिए गए हैं ये क्वेश्चन प्रीवियस ईयर के पेपर में भी आए थे। अब हम देखेंगे ये कौन से क्वेश्चन हैं। Question number 19, describe various techniques of achieving sustainable agriculture. Question number 20, discuss the relationship of humans with environment. Question number 21, elaborate on different cooperative interactions among members of same species. Question number 22, what are the limitations of using nuclear energy? Question number 23, why Chipko movement is called the first forest movement in India? Question number 24, what are soil-borne diseases? Give two examples. Question number 25, animal resources can be beneficial to mankind. Explain. Now question number 26, what are minerals? Give their classification. Question number 27, write a short note on the importance of environmental education. Section C भी कंप्लीट हो गया। अब है सेक्शन डी, जो प्रीवियस ईयर का पेपर था उसके सेक्शन डी में 5 मार्क्स के 3 क्वेश्चन थे। इस बार जो पेपर होगा उसमें भी 5 मार्क्स के 3 क्वेश्चन ही होंगे और इन तीनों क्वेश्चंस में और पार्ट्स भी होंगे और इनका आंसर 75 टू 100 वर्ड्स में लिखना होगा। सेक्शन डी में भी प्रीवियस ईयर के पेपर के ही क्वेश्चंस दिए गए हैं। Question number 28, define population, describe the various characteristics of a population. इसको और part, what is Malthus theory of population growth? Elaborate on its postulates and assumptions. Question number 29, describe the structure and functions of an ecosystem. इसको और part, what is an ecological succession? What are its types and stages? Question number 30, what are biogeochemical cycles? Discuss carbon cycle. इसको और part, what is an earthquake? What are its different causes and consequences? ये था क्लास 11th एनवायरमेंटल साइंस का न्यू मॉडल टेस्ट पेपर। इसको हमने डिस्कस कर लिया है। अब हम इस पेपर को सम अप करेंगे। जो सेक्शन ए हमने डिस्कस किया इसमें कोई भी क्वेश्चन प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर का नहीं दिया गया था, इसमें सारे क्वेश्चंस न्यू थे।
सेक्शन बी में तीन क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर के पेपर से दिए गए थे। सेक्शन सी और सेक्शन डी में सारे क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर के पेपर से ही दिए गए थे। इस मॉडल टेस्ट पेपर में अगर आपको किसी यूनिट से सात मार्क्स से ज़्यादा के क्वेश्चंस मिलते हैं या किसी यूनिट में सात मार्क्स से कम के क्वेश्चंस मिलते हैं तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। क्यों ज़रूरत नहीं है? क्योंकि ये सिर्फ एक मॉडल टेस्ट पेपर है और ये आपको सिर्फ पैटर्न समझाने के लिए इशू किया जाता है और एज आ गेस पेपर भी इशू किया जाता है। और जो आपके फाइनल एग्जामिनेशन में पेपर होगा उसमें ऐसा होने के मिनिमम चांसेस है, इसलिए आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा और आपके सारे कन्फ्यूजन्स और डाउट्स क्लियर हो चुके होंगे। अगर आपको इस वीडियो में कुछ भी ऐसा नज़र आता है जो मुझे नज़र नहीं आया तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, क्योंकि मैंने ये चैनल इसीलिए क्रिएट किया है ताकि मैं आपकी हेल्प कर सकूं। आज इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, गुड बाय।